सरपंच संघ राजस्थान की महत्वपूर्ण मीटिंग राजस्थान सरपंच संघ के प्रदेश अध्यक्ष बंसीधर गढ़वाल की अध्यक्षता में संपन्न हुई। सरपंच के मुख्य प्रवक्ता रफीक पठान ने बताया कि मीटिंग में प्रदेश कार्यकारिणी के पदाधिकारी व राजस्थान के सभी जिलों से जिला अध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष एवं सरपंचों ने भाग लिया एवं सभी ने अपने अपने विचार रखे। दो घंटा विचार विमर्श करने के बाद सरपंच संघ की कार्यकारिणी द्वारा विभिन्न मांगों को लेकर सरकार एवं उच्च अधिकारियों के साथ बार बार मिलने के बाद भी समस्याओं का समाधान नहीं हो पाया। राज्य वित्त आयोग एवं केंद्रीय वित्त आयोग ने नरेगा सामग्री का भुगतान भी समय पर नहीं कर रखा। यह करीबन दो साल का बकाया चल रहा है। खाद्य सुरक्षा का पोर्टल लंबे समय से बंद और यह 2011 के आंकड़ों के अनुसार चल रहा है। इसमें पोर्टल को खोलकर नए पात्र परिवारों को जोड़ने के मांग को लेकर काफी प्रयास किए जा चुके हैं, लेकिन आम जनता को राहत नहीं दी जा रही। प्रधानमंत्री आवास की स्वीकृतियां 2021 के बाद जारी नहीं हुई। ऐसे लाखों पात्र परिवार प्रधानमंत्री आवास के इंतजार में बैठे हुए हैं। ऐसे में पात्र परिवारों को शीघ्र प्रधानमंत्री आवास दिया जाए, वह पोर्टल खोलकर वंचित परिवारों को जोड़ा जाए। इसी प्रकार करीबन चौदह मांगों का मांग पत्र तैयार किया गया है। आज सचिवालय में मुख्य सचिव सुधांशु पंत को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन दिया। इसके अलावा अन्य अधिकारियों और सरपंचों की समस्याओं से अवगत कराया। साथ ही चेतावनी दी गई कि अगर समय रहते सरपंचों की समस्याओं का समाधान नहीं किया गया तो 8 जुलाई सोमवार को एक दिन की सांकेतिक तालाबंदी की जाएगी। इसके बाद 10 जुलाई को पंचायत समिति स्तर पर धरना एवं ज्ञापन दिया जाएगा तथा 12 जुलाई को सभी जिला मुख्यालयों पर जिला कलेक्टर के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा जाएगा। इसके बाद भी मांगे नहीं मानी जाती तो 18 जुलाई को राजस्थान के सभी सरपंच जयपुर में इकट्ठा होकर विधानसभा का घेराव करेंगे।